हेलो फ्रेंड्स, yes bank का चार्ट तीन महीने का, तीन महीने में तो प्राइस ऊपर ही गई है, देख सकते हैं हम। तीन महीने में 27 परसेंट ऊपर है, बीस रुपये से चालू होके आज 25 रुपीज़ तक प्राइस गई है। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि यहाँ पे जिन्होंने डिलीवरी ली है वो क्या करे? क्या प्राइस और भी नीचे आ गई? आज तो वो लोग लॉस में है, क्योंकि जिन्होंने 32 से लेकर 30 या 29, 28 ये जो चार दिन है वहाँ पे जिन्होंने बाइंग की है, डिलीवरी ली है, वो तो आज अच्छे खासे लॉस में है। अब देखिए यहाँ पे ये वॉल्यूम के कैंडल्स है नीचे, तो ये छः तारीख से लेके बारह तारीख को चार दिन एक अपमूव दिया वॉल्यूम के साथ। प्राइस अगर इतनी ऊपर जानी है तो इतनी हैवी डिलीवरी लेनी चाहिए। उस दिन के वॉल्यूम्स देखते हैं। Yes Bank, ये डेट है, open high low, open high low close, और यहाँ पे है डिलीवरी क्वांटिटी। छः तारीख को हम चले जाते हैं, सिक्स फरवरी। उस दिन क्लोज आया ट्वेंटी फाइव फोर्टी का, जो पिछले दिन था ट्वेंटी टू एटी का, यानी कि प्राइस दस ग्यारह परसेंट ऊपर, बीस करोड़ शेयर की डिलीवरी उठाई गई। सेवन फरवरी को ट्वेंटी नाइन पॉइंट एटी, यानी कि सेवनटीन परसेंट ऊपर, थर्टी नाइन करोड़ शेयर की डिलीवरी ली। फिर थर्टी रुपीज़, उस दिन थर्टी टू सेवेंटी का हाई प्राइस भी दिया, और उसके बाद thirty two eighty five, fifty two week high है ये, जहाँ से प्राइस नीचे आई है। ये दोनों दिन थर्टी एट करोड़ शेयर्स की डिलीवरी, twenty one shares, twenty one crore shares की डिलीवरी हुई है। ट्वेल्व फरवरी को प्राइस अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ नीचे आई है। देखिए नाइनटीन करोड़ शेयर की डिलीवरी ली उस दिन, और प्राइस आ गई है टेन परसेंट डाउन, twenty eight point thirty, thirty one point forty से लेके, और फिर लगातार नीचे आ रही है। देखिए गोल्डमैन सैक्स का आ, जो डाउनग्रेड आया है yes Bank का, यहाँ पे देखते हैं, Goldman Sachs downgrades S B I, I C I C I bank, Yes Bank, और वो आया है ट्वेंटी थर्ड फरवरी को। तो ट्वेंटी थर्ड फरवरी को क्या प्राइस थी देखिए, उस दिन ऑलरेडी प्राइस 27-26 चल रही थी, यानी कि 32 की प्राइस से पाँच रुपीस ऑलरेडी डाउन आ गई थी मार्केट। और उसके बाद देखिए उस दिन साढ़े तीन परसेंट डाउन, और दूसरे दिन यानी कि कल और साढ़े तीन परसेंट डाउन। तो ये दो दिन में प्राइस दो रुपीज़ नीचे आई है। देखिए ट्वेंटी सेवन पॉइंट फिफ्टीन से लेकर twenty five point twenty five, price अभी भी ट्वेंटी फाइव पॉइंट ट्वेंटी फाइव है। डाउन रेट का जो न्यूज़ आया उसके बाद सिर्फ दो कैंडल हम देख सकते हैं जो बेयर कैंडल्स है।
पर मेन डाउन मूव तो डाउन मूव तो यहाँ पे आ गया। अब जिन्होंने यहाँ पे स्टॉक लिया है वो क्या करे? क्या ये प्राइस ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव की प्राइस आज या कल और भी ऊपर जाएगी? क्या ये थर्टी की प्राइस दिखा सकती है? देखिए, मुझे लगता है कि प्राइस की नीचे जाने की संभावना ज़्यादा है। ये लगातार इतने दिनों से नीचे आया है। देखिए, यहाँ से अगर हम देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, तो पिछले <coughs> सात आठ दिनों में छः कैंडल बेरिश बने हैं और एक कैंडल बुलिश बना है। तो हो सकता है ये एक और दिन, एक दिन अगले चार पाँच दिनों की अगर हम बात करें तो एक दो दिन ऊपर भी जा सकता है, बुलिश कैंडल दिखा सकता है, लेकिन प्राइस लगातार मुझे लगता है नीचे जाएगी। ये वीक फ्राइडे तक प्राइस मुझे लगता है कि 23 तक आ सकती है। प्राइस ऊपर जाने की संभावना थर्टी रुपीज़ के टच करने की संभावना मुझे नहीं लग रही है। एटलीस्ट ये वीक में प्राइस नीचे आ सकती है, ऐसा मुझे लगता है। ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही है। Thank you.